गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम ले रहे हैं केस बेस्ड क्वेश्चन और ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है from examination point of view. 5 mark का एक क्वेश्चन जो है सेकंड टर्म के एग्जाम में आएगा। तो मैंने टॉपिक लिया है आज ऑप्टिक्स। क्वेश्चन के पहले पैराग्राफ में सिर्फ टॉपिक के बारे में इंफॉर्मेशन होता है। तो यहाँ देखिए compound microscope है और उसमें ही आपको magnifying पावर की डेफिनेशन दी हुई है। तो कहता है कि compound microscope एक, एक ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है जो हम magnifying पावर जो है टाइनी ऑब्जेक्ट्स की उसको ज़्यादा magnified करके देखने के लिए हम यूज़ करते हैं। और फिर सेकंड लाइन में इन्होंने डेफिनेशन दी है, magnifying power of the compound microscope is defined as the ratio of the angle subtended at the eye by the final image to the angle subtended by the eye at, uh, at the eye by the object when both the final image and the object are situated at least distinct vision. And then इन्होंने फॉर्मूला भी दे दिया है, ये देखिए यहाँ पे इन्होंने फॉर्मूला भी दिया है, eyepiece और objective की मैग्निफिकेशन का प्रोडक्ट वो आपको फाइनल मैग्निफिकेशन देता है। तो हमें फाइनली हमें क्या फाइंड आउट करना है, हमें फाइंड आउट करना है जो नीचे वाला पार्ट है, यानी कि बेसिकली हमारा क्वेश्चन यहाँ से शुरू हो रहा है। तो अब इसे पढ़ लेते हैं हम। Consider a compound microscope that consist of the objective lens of focal length F naught. तो देखें क्या दिया है, एफ नॉट हमें दिया है दैट इज 2.0 cm. फिर देता है हमें एफ ई, वो भी हमें गिवन है दैट इज 6.25 cm. देन हमें बोलता है सेपरेशन एल, अगर आपको बेसिक डिफरेंस पता हो, एल का डेफिनेशन, एल का जो फॉर्मूला होता है वो होता है V O plus U E, इनका मॉड, मतलब हमें हमेशा इनका मॉड लेना होता है, इनका साइन कन्वेंशन नहीं चाहिए होता, वो आपकी टोटल लेंथ होती है। एक छोटा सा डायग्राम मैं बना देती हूँ कि अगर आपके पास ये ऑब्जेक्टिव है और हम यहाँ पर एक बड़ा साइज में थोड़ा सा eyepiece हम ले लेते हैं। अगर ऑब्जेक्ट यहाँ रखा है, एक इमेज बनेगी यहाँ, लेकिन ये मैग्नीफाई करके फाइनल इमेज यहाँ बनाएगी। हमें length of the tube, length of the tube होता है यहाँ से लेकर यहाँ तक का distance, this whole is called as length of the tube. तो ये किस बात पे डिपेंड करेगा, यहाँ से आने वाली वी ई, वी ओ और ये जो इमेज डिस्टेंस है यू ई, मतलब, अ, ये जो इमेज बनी है जो ऑब्जेक्टिव ने बनाई, this is objective and this is your eye piece. तो जो ऑब्जेक्टिव ने इमेज बनाई थी वो eyepiece के लिए ऑब्जेक्ट का काम कर रही है, एक virtual ऑब्जेक्ट का काम कर रही है। तो जो ऑब्जेक्ट जो है वो वहाँ पर इमेज जो बना रहा है, अम, यू ई, वो और वी नॉट, इन दोनों को हम ऐड करेंगे तो एल मिलता है। तो यही हमने फॉर्मूले यूज़ करने हैं, लेकिन ये एल की वैल्यू भी उन्होंने गिवन दी है हमें क्वेश्चन के अंदर 15 cm. फर्स्ट पार्ट को देखें कि पहले क्वेश्चन में क्या मांगता है, if the, the object distance from the eye so that the final image is formed at least distinct vision. वो कह रहा है कि पहला क्वेश्चन देख रहे हैं अब हम, क्यों कह रहा है कि फाइनल इमेज जो बन रही थी eyepiece ने जो बनाई यानी वी ई, वो कहाँ बन रही है, लीस्ट डिस्टिंक्ट vision पे। वो कितना होता है 25 cm, लेकिन अब क्योंकि बोला है कि ये, ये फाइनल इमेज यहाँ होगी तो eyepiece के लेफ्ट पे आ रही है। अगेन, अ, कैसा कहेंगे हम इसे, नेगेटिव कहेंगे, जिस डायरेक्शन में रे ट्रेवल कर रही थी उसके अपोजिट डायरेक्शन में, तो दिस इज नेगेटिव कन्वेंशन के हिसाब से। अब हम सीधा सीधा फॉर्मूला लगाते हैं, one by F is equal to one by V minus one by U. अब यहाँ पर हम, हमें तो वन बाई यू निकालना है, तो वन बाई यू को इधर रख लें एंड वन बाई वी और वन बाई एफ की वैल्यू पुट करें, तो one by V is twenty five with negative convention और focal length वो भी आपकी अब क्योंकि इधर आ गई है <clears throat> माइनस सिंबल तो होता ही है, लेकिन एफ वैसे पॉजिटिव है बट क्योंकि माइनस सिंबल पहले से था तो सिक्स पॉइंट टू फाइव। इसे आप सिंप्लीफाई करते हैं तो you will get the answer one by five minus one by five. तो यू हमारा निकल आया है फाइव सेंटीमीटर, वो भी नेगेटिव साइन के साथ। सो आंसर आ जाता है इसका, correct answer is five centimetre. Second part देखते हैं इसका। सेकेंड क्वेश्चन में क्या पूछता है। सेकेंड क्वेश्चन में पूछा है how far from the objective should an object be placed in order to obtain the condition described in the part one. तो यानी पार्ट वन में कंडीशन बोला गया है कि फाइव सेंटीमीटर में आपका ऑब्जेक्ट रखा होगा अगर आपको फाइनल इमेज डिस्टिंक्ट vision पे चाहिए। तो ये तो पहला पार्ट हो गया। तो इसका मतलब यू ई हमें मिल गया है, एल जो है उन्होंने यू ई यहाँ से मिला, ये यू ई निकाल रहे हैं बेसिकली हम हमने एफ ई यूज़ किया था, यू एफ ई की वैल्यू, वी ई की वैल्यू और फाइनली यू ई मिला था हमें। तो यू ई हमें मिल चुका है, वी नॉट हम निकाल लेंगे, एल आपको गिवन है। तो अगर इसी फॉर्मूले में, ये फर्स्ट फॉर्मूले में अगर हम यहाँ वाले फॉर्मूले में इसमें पुट करते हैं तो what you will get as final कि 15 centimetre is equal to V naught, हमें नहीं पता, and this is your five. अब यहाँ कन्वेंशन की ज़रूरत नहीं होती बेटा, तो आपको हमें पूरा प्लस ही पुट करना है, but when you will take it on the other side तो we not की वैल्यू आपके पास आ जाएगी टेन सेंटीमीटर। ठीक है, we not भी हमारे पास आ गया। अब हमें नेक्स्ट पार्ट में क्या करना है, यही फॉर्मूला फिर से यूज़ करना है, one by F one by V वाला। सो वन बाई एफ, लेकिन अब ऑब्जेक्टिव के लिए, और वन बाई वी नॉट लेंगे minus one by U naught लेंगे। जब हम इसमें वैल्यूज़ प्लेस करेंगे and finally when we will solve for U naught के लिए आप सॉल्व करोगे तो you not का जो आंसर आता है that will come out to be two point five centimetre. ठीक है, तो यहाँ हमारा आंसर आ जाता है टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। अच्छा, मेरी रिक्वेस्ट है कि आप जो भी कैलकुलेशन हम कर रहे हैं ये आप, मैं तो डायरेक्टली आंसर लिख रही हूँ क्योंकि मैं सॉल्व कर चुकी हूँ इसको पहले से, लेकिन आप एक बार उस कैमरे में इसको रोक के, वीडियो को रोक के और आप कोशिश करें कि इसको कैलकुलेट कर पाएँ खुद ही। ये माइनस सिंबल के साथ आएगा, बट आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कहीं पर माइनस सिंबल है नहीं, तो we can directly use the one point five जो है वैल्यूज़ हम यूज़ कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखें। What is the magnifying power of the microscope in case of the least distinct vision? तो लीस्ट डिस्टिंक्ट vision के केस में microscope की वैल्यू, अब ये फॉर्मूला इन्होंने बिगिनिंग में दिया था, तो उन्होंने बोला है कि ऑब्जेक्टिव का मैग्निफिकेशन और eyepiece के मैग्निफिकेशन को आप प्रोडक्ट कर दो। तो ये कौन सा क्वेश्चन हम ले रहे हैं, थर्ड क्वेश्चन है ये। ठीक है, ये this is the third question. Okay, so magnification हमें ऑब्जेक्टिव का भी चाहिए, eyepiece का भी चाहिए, तो इसका हम डायरेक्ट फॉर्मूला यूज़ करें। तो अगर आपको याद हो तो ऑब्जेक्टिव की बात करें तो हम लेंगे V naught by U naught, और अगर हम eyepiece की बात कर रहे हैं तो V E by U E. तो ये दोनों वैल्यूज़ जस्ट आपको पुट करनी है, फाइनली सॉल्व करना है एंड आपका जो फाइनल आंसर आना चाहिए वो आना चाहिए 20। सो मैग्निफिकेशन की कोई यूनिट नहीं होती, आप देख सकते हैं रेशो है तो ये कोई यूनिट के बिना आएगा। The answer should be 20। Please solve करके देखिएगा, मैं आपको फॉर्मूलेज का आइडिया दे रही हूँ लेकिन आपको फाइनल सॉल्व करना है। नेक्स्ट कहता है the intermediate image formed by the objective of the compound microscope is. अब ये क्लियर है, पहला ही ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है, लेकिन फिर भी हम पिछले फिगर पे एक बार फिर से जाते हैं और समझाते हैं। देखो ऑब्जेक्ट यहाँ पर प्लेस था, this was the position for the object, और इसने आपको एक इमेज यहाँ बना कर दी। ऑब्जेक्ट जो है वो ऑब्जेक्टिव के क्लोज रखा हुआ है और इमेज बन रही है दूर, तो वी नॉट की वैल्यू ज़्यादा है और ये वैल्यू कैसी बनती है, magnified, मतलब beyond the centre of curvature कह सकते हो, तो बन रही है, या एफ और टू एफ के बीच में बने, तो magnified इमेज बन रही है और कैसी बन रही है, inverted बन रही है और real बन रही है। तो हमारा पहला केस जो है इसका वो करेक्ट बनता है। अच्छा, इसका भी मैं करेक्ट आंसर पे मार्क कर दूं, that is your 20, तो 20 करेक्ट आंसर आना चाहिए। तो यहाँ फोर्थ वाले का आंसर हो गया real inverted and magnified image बन गई। फिफ्थ का क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन क्या कहता है, the magnifying power of the compound microscope increases with. अच्छा, magnifying पावर कैसे इंक्रीज कर, देखो एक magnifying पावर का तो मैंने डायरेक्टली फॉर्मूला ये यूज़ कर लिया था कि वी एम नॉट और एम ई का प्रोडक्ट लेके और सीधा सीधा जो जो वैल्यूज हैं, क्योंकि हमारे पास V naught, U naught, V E, U E सब आ चुके हैं, तो हम डायरेक्टली उसमें पुट करके सॉल्व कर सकते थे। नहीं तो एक मैग्नीफिकेशन का फोर्थ का आंसर यहाँ पर ए है, ठीक है, और फिफ्थ के लिए कर रहे हैं अब हम। तो फिफ्थ के लिए हम क्या करेंगे, मैग्नीफिकेशन का फॉर्मूला लिख के देख लेते हैं एक, जो focal लेंथ की टर्म्स में हो, तो एल बाई एफ नॉट और हो जाता है one plus L by F E. ये भी आपका focal लेंथ का फॉर्मूला देख होता है। तो आप देख रहे हो कि focal लेंथ objective का भी और eyepiece का दोनों ही इन्वर्सली रिलेटेड है। तो अगर ये घटेंगे, ये डिक्रीज करेंगे, दोनों डिक्रीज करेंगे, तब जाके मैग्नीफिकेशन बढ़ेगा। तो इसका करेक्ट आंसर आना चाहिए ऑप्शन नंबर डी, और वो ऑप्शन क्या कहता है कि दोनों क्या हों, डिक्रीज करें, दोनों focal लेंथ और eyepiece की focal लेंथ और objective की focal लेंथ क्या करें, डिक्रीज करें। सो, यहीं पर एंड करते हैं आज के कुछ क्वेश्चन को, और फिर नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे।